हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय माता दी। हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। और मैं आशा रानी आज शुगर वाले भाई बहनों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आई हूँ। शुगर में पाचन को मजबूत, कब्ज व अपच जैसी समस्याओं को दूर करें इस घरेलू उपाय से। जी हाँ दोस्तों, शुगर वालों का पाचन खराब रहता है, साथ ही उन्हें कब्ज व अपच की शिकायत बनी रहती है। आज मैं उसी के लिए घरेलू उपाय लेकर आई हूँ। इससे पाचन ठीक रहता है, कब्ज व अपच की शिकायत भी नहीं रहती। इस औषधि से बहुत से भाई बहनों का फायदा हुआ है। इस औषधि से आपकी शुगर में भी फायदा होगा। औषधि बनाने से पहले तमाम शुगर व बीपी वालों से विनती करती हूँ कि सैर जरूर करें, 45 मिनट सुबह, 45 मिनट शाम को। सैर करते समय हल्का सा तेज चले और अपने खान पान पर पैनी नजर रखें। आइए बनाते हैं औषधि जिससे पाचन ठीक रहेगा, कब्ज और अपच की शिकायत तो दूर होगी ही, साथ ही शुगर में भी फायदा होगा। यह मेथी दाना यह हमारी रसोई में आसानी से मिल जाता है और जो शुगर में भी फायदेमंद होता है। यह देखिए अजवाइन, यह भी हमारी रसोई में आसानी से मिल जाती है। और यह कलौंजी, कलौंजी का मसालों में यूज किया जाता है। अब औषधि बनाने के लिए कितनी कितनी मात्रा लेनी है यह जान लीजिए और हमारी वीडियो पूरी देखिए। आपको यह भी बताऊंगी कि कितना सेवन करना है और किस समय सेवन करना है। अब औषधि बनाने के लिए ये देखिए 200 ग्राम मेथी दाना लेना है, 100 ग्राम अजवाइन, 50 ग्राम कलौंजी। अब तीनों को मिक्सी में पीस लेंगे। ये देखिए, और मात्रा इसी हिसाब से लेनी है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए, अब हम मिक्सी ऑन करेंगे, मिक्सी बंद कर लेते हैं। यह देखिए औषधि बिल्कुल तैयार है। आप इसे किसी डिब्बे या जार में डालकर रखिए। अब बात आती है इसके सेवन की। इसका सेवन कैसे करें? एक गिलास गर्म पानी लेना है। ये देखिए, रात को एक गिलास गर्म पानी लेना है और एक चम्मच उसके साथ सोते समय इसका सेवन करना है। इसके सेवन से आपको पहले ही दिन से आराम होगा। और इसके साथ सैर जरूर करें और अपने खान पान का ध्यान रखें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, लाइक शेयर जरूर करें ताकि किसी और भाई बहन का भी भला हो सके। हमारे चैनल पर बने रहे। जय माता दोस्तों।